कॉंग्रेस के राष्ट्रिय नेता राहूल गांधी आज मध्यप्रदेश दौरे पर थे। राहूल गांधी ने खरगोन के सेगाम शहर में न्याय संकल्प सभा में एक विशाल जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान मध्यप्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी, मध्यप्रदेश नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंधार और कॉंग्रेस नेता अरोन यादव मंच पर ही मौजूद रहे। राहुल गांधी खरगोन लोकसभा प्रत्याशी पोरलाल खरते और खंडवा प्रत्याशी नरेंद्र पटेल के पक्ष में प्रचार करने पहुँचे थे। इस मौके पर राहुल गांधी ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी सरकार पर जम कर हमला बोला। राहुल गांधी ने अपने भाशन की शुरुवात निमाड की बात करके की उन्होंने कहा कि निमाड से लोगों का मजदूर के रूप में पलायन हो रहा है। निमाड में Cotton Industries समाप्त कर दी गई है। छोटे उद्योग बंध हो गए है। राहुल गांधी ने साथ ही ये भी कहा कि मोदी जी आरक्षन और समविधान को खत्म करना चाहते हैं। यही चुनाव का मुख्य मुद्दा है। उनसे पूछिये कि आरक्षन बढ़ाएंगे और समविधान को खत्म नहीं करेंगे। आज आप लोगों से जल, जंगल और जमीन चीना जा रहा है। कुछ पूंजीप्तियों को फाइदा पहुचाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि आपका जल, जंगल और जमीन चीन ली जाएगी और देश में 20-25 लोगों का राजभाजपा करना चाहती है। गांधी ने मोधी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि बीजेपी ने गरीबों, किसानों और महिलाओं का कर्ज माफ नहीं किया बलकि देश के 25 लोगों का 16 लाख करोड रुपए का कर्ज माफ कर दिया। निमाड के युवा दूसरे राज्यों की और पलायन कर रहे हैं। राहुल गांधी ने कहा कि नरेंद्र मोधी अडानी जैसे 25 उद्योगपतियों की मदद के लिए गलत GST और नोट बंदी लाएं। गांधी ने कहा कि गरीब महिलाओं को प्रती वर्ष एक लाख रुपए दिये जाएंगे। इंडिया एलायन्स बेरोजगार युवाओं को नौकरी देगा। चुनाव के बाद इंडिया गठ बंधन सरकार मनरेगा के तहट प्रती दिन 400 रुपए मजदूरी देगी। किसानों को दो फायदे, किसानों का कर्ज माफ होगा। किसानों को फसल की कीम से ज्यादा बढ़ाया जाएगा। कौंग्रेस प्रत्याशियों और तमाम कौंग्रेस नेताओं ने राहुल गांधी को तीर कमान सौपा। वही आरक्षन को लेकर राहुल गांधी ने कहा कि हम आरक्षन को 50 पिसदी से ज्यादा बढ़ाएंगे। वह किसानों का कर्zan माफ क मोदी जी ने मन बना लिया है कि वो इसको खत्म करना चाहते हैं। अगर संविधान खत्म हो गया तो आपका सब छिन जाएगा। करोड के जाज में घुमते हैं। 20 लाग का सूट पहनते हैं। जो फकीर है वो बिल गेट से मिलते हैं। केवल 20-25 अडानी अम्मानी जैसे उद्योग पतियों से मिलते हैं। हीरो और हीरोईन जितने भी एक्टर हैं उनके साथ फोर्टू खिचवाते हैं। और सिर्फ फोर्टू शेशन करके इवेंट करते हैं देश में। और जिनको वह शेजादा कहते हैं। वो किसान से उसके खेत में जाके उसके साथ रोपाई करते हैं और उसके धर्द को समझते हैं। मेकेनिक्स से मिलते हैं, आदिवासी से मिलते हैं, युवाओं से मिलते हैं, जो जमेटों में काम करते हैं, ऐसे वरकरों से मिलते हैं। वो मिलते हैं जिनके साथ भलातकार हो जाए मनिपूर के परिवार के पीडितों से मिलते हैं वो हमेशा जा दर्द होता है जा दुख होता है जा परेशानी होती है उसके भीच में जाकर रहते हैं उनको वो शेजादा कहते हैं राहूल जी एक टी-शेट में रहते हैं और मोधी जी दिन में तीन बार कप्ड़े बदलते हैं कॉन शेजादा है और कॉन फकीर ये तो हमें समझना पड़ेगा मैं इतना ही कहना चाहता हूँ आप सब राहुल जी को सुनना चाते हैं मद्यपरदेश में राहुल जी अभी वीजेपी की एक चलन था अब की वार 30 पार अब उनके मन में 12 बोलने की हिंवत नि हो रही है अब की वार 19 पार ये भी हिंवत नि हो रही है जाबवा की सीट कांग्रेस जीतेगी कि नी जीतेगी हाथ उचकर करके बताओ आप सब लगोगे कि नी लगोगे हाथ उचकर करके बताओ एक तरफ है कांतिलाल भूरिया जी जिनोंने पूरी जिंदिगी सत्ता में रहे पर कभी हंकार नी किया कभी हम नी बताया कभी जैसे आदिवासी आम रेता वेसर है और दूसरी तरह पे जो भारती जन्ता पार्टी के मंत्री है उनकी धरम पत्नी अभी विक्रांद को लेके वो एक वीडियो में ने सुना कि विक्रांद भूरिया सुन लेना चुनाओ चले जाएंगे फिर हिसाब करूँगा मैं उनको कहना चाहता हूँ विक्रांद भूरिया अकेला नहीं है उसके साथ ये पूरी फोज है कि नहीं है और ये पूरा मंच है बोलने से पहले विचार करके बोला करो आदर्णी मंत्री जी हम गांदिवादी सोच के लोग हैं पर चुनाओ 100% कांग्रेस पार्टी जीतेगी इसी विश्वास के साथ सबको धन्यवाद देता हूँ और आदर्णी राहूल जी के लिए आप सब जोरदार तालिया बजा इसका अग्रह करता हूँ